शिव बाबा याद है ना? हम कहां तक उनकी शिरीमत पर चलते हैं। तुम यहां आये हो बाब से हेल्थ, वेल्थ, हैपिनेस का वर्सा लेने। इस समय तुम बच्चों को बाब से संपत्ति यादी सब कुछ मिल जाता है। इसलिए कुछ भी मांगने की दरकार नहीं है। क्योंकि यह है पढ़ाई और पढ़ाई में कभी मांगना नहीं होता। जितना जो पढ़ेंगे उतना पद पाएंगे। हाँ, इसमें पवित्रता भी जरूर चाहिए। बाबा ने कहा, मैं तो हूँ ही एवर शक्तिमान, गोल्डन एस्ड। मुझसे शक्ति लेने वाले तुम हो शिव की सेना। अभी बाब की याद से तुमको इतनी ताकत मिलती है जिससे तुम रावन पर जीत पाते हो और बंदर से मंदिर लायक बन जाते हो। यहां कोई गुण न होने के कारण दुनिया में सब पर राहु की दश्या बैठी हुई है। इसलिए बाब कहते हैं, देदान तो छुटे ग्रहन, देहे सहित, देहे के सभी धर्मों को छोड़, पवित्र बनो। लास्ट में बाबा ने कहा, यह कभी नहीं कहना चाहिए कि हम बाप को भूल जाते हैं। और कशिश भी होती रहेगी। अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से। बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, तुम आये हो बाप से हेल्थ, वेल्थ, हैपिनेस का वर्सा लेने। इश्वरिये मत पर चलने से ही बाप का वर्सा मिलता है। प्रश्न, बाप ने सभी बच्चों को विकल्प जीत बनने की युक्ती कौन सी बताई है। उत्तर, विकल्प जीत बनने के लिए अपने को आत्मा समझ भाई-भाई की द्रिष्टी से देखो। शरीर को देखने से विकल्प आते हैं। इसलिए ब्रिकुटी में आत्मा भाई को देखो। पावन बनना है तो यहे द्रिष्टी पक्की रखो। निरंतर पतित पावन बाप को याद करो। याद से ही कट निकलती जाएगी। खुशी का पारा चड़ेगा और विकल्पों पर विजय प्राप्त कर लेंगे। ओम श्यान्ती। शिव भगवानु वाच अपने सालिग्रामों प्रती। शिव भगवानु वाच है तो जरूर शरीर होगा तब तो वाच होगा। बोलने के लिए मुख जरूर चाहिए। तो सुनने वालों को भी कान जरूर चाहिए। आत्मा को कान मुख चाहिए। अभी तुम बच्चों को इस्वरिय मत मिल रही है जिसको राम मत कहा जाता है। दूसरे फिर हैं रावन मत पर इस्वरिय मत और आसुरी मत इस्वरिय मत आधा कल्ब चलती है। बाप इश्वरिय मत देकर तुमको देवता बना देते हैं। फिर सत्युग त्रेता में वही मत चलती है। वहाँ जनम भी थोड़े हैं क्योंकि योगी लोग हैं। और द्वापर कल्युग में है रावण मत। यहां जनम भी बहुत हैं क्यूंकि भोगी लोग हैं, इसलिए आयू भी कम होती है, बहुत संप्रदाए हो जाती है और बहुत दुखी होते हैं, राम मत वाले फिर रावन मत से मिल जाते हैं, तो सारी दुनिया की रावन मत हो जाती है, फिर बाप आकर सब को राम मत देते हैं, सत्युग में है राम मत इश्वरिय मत उसको कहा जाता है स्वर्ग इश्वरिय मत मिलने से स्वर्ग की स्थापना हो जाती है आधा कल्प के लिए वह जब पूरी होती है तो रावन राज्य होता है उसको कहा जाता है आशुरी मत अब अपने से पूछो, हम आशुरी मत से क्या करते थे? इश्वरी ये मत से क्या कर रही है? आगे जैसे कि नर्ग वासी थे, फिर स्वर्ग वासी बनते हैं शिवाल्य में. सत्युक्त्रेता को शिवाल्य कहा जाता है, जिस नाम से स्थापना होती है, तो जरूर उनका नाम भी रखेंगे, तो वह है शिवाल्य जहां देवता रहते हैं. रचैता बाप ही तुमको यह बातें समझा रहे हैं. क्या रचते हैं? वह भी तुम बच्चे समझते हो. सारी रचना इस समय उनको बुलाती है. हे पतित पावन, वहे लिब्रेटर, रावन के राज्ये से, वह दु उड़ाने वाले. अभी तुमको सुख का मालूम पड़ा है. तब इसको दुख समझते हो. नहीं तो कई इसको दुख थोड़े ही समझते हैं. जैसे बाप नौलेजफुल है, मनुष्य सुरिस्टी का बीज रूप है, तुम भी नौलेजफुल बनते हो. बीज में जाड की होती है न? परन्तु वह है जड. अगर चेतन्य होता, तो बता देता. तुम चेतन्य जाड के हो. इसलिए जाड को भी जानते हो. बाप को कहा जाता है, मनुष्य सुरिस्टी का बीज रूप, सत्चित आनंद स्वरूप. इस जाड की उन्नती और पालना कैसे होती है? यह आपने समझाया है, पूराने जाड वाले मनुष्य बुलाते हैं कि आकर रावन से लिब्रेट करो. क्योंकि इस समय रावन राज्य है. मनुष्य तो न रचाईता को न रचना को जानते. खुद बाप बतला रही हैं, मैं एक ही बार हैविन बनाता हूं. हैविन के बाद फिर हेल बनता है. रावन के आने से फिर वाम मार्ग में चले जाते हैं. सत्युग में हेल्थ, वेल्थ, हैपिनेस सब है. तुम यहां आए हो बाप से वर्सा लेने, हेल्थ, वेल्थ, हैपिनेस का. क्योंकि स्वर्ग में कभी दुख होता नहीं. तुम्हारी दिल में है कि हम पुरुशोत्तम संगम युग में पुरुशार्थ करते हैं नाम ही कैसा अच्छा है और कोई युग को पुरुशोत्तम थोड़ी ही कहते हैं उनमें तो सेड़ी नीचे उतरते जाते हैं बाप को बुलाते भी हैं समर्पन भी करते हैं लेकिन यह मालूम नहीं रहता कि बाप कब आएगा। पुकारते तो हैं, ओ गोड फादर, लिब्रेट करो, गाइड बनो। लिब्रेटर बनेंगे तो जरूर आना पड़े, फिर गाइड बन ले जाना पड़े। बाप बच्चों को बहुत दिनों के बाद देखते हैं, तो बड़ा खुश होते हैं। वह है हद का बाप, यह है बेहद का बाप। बाबा क्रिएटर है, रच करके फिर उनकी पालना भी करते हैं। पुनर जनम तो लेना पड़ता है, किसको दस, किसको बारा बच्चे होते हैं, परंतु एह सब हैं हद के सुख, जो काग विष्टा समान है, तमो प्रधान बन जाते हैं, तमो प्रधान में सुख बहुत थोड़ा है, तुम सतो प्रधान बनते हो, तो बहुत सुख होता है, सतो समझते हैं God Almighty Authority है तो जो चाहे सोक कर सकते हैं मरे को जिन्दा कर सकते हैं एक बार कोई ने लिखा अगर आप भगवान है तो मक्खी को जिन्दा कर दिखाओ ऐसे धेर प्रश्न पूछते हैं तुमको बाप ताकत देते हैं जिससे तुम रावन पर जीत पाते हो बंदर से मंदि लायक बनते हो उन्होंने फिर क्या-क्या बना दिया है वास्तों में तुम सब सीताएं भक्तियां हो तुम सब को रावन से छुडाया है रावन दवारा तुमको कभी भी सुख नहीं मिल सकता इस समय सब रावन की जेल में हैं राम की जेल में नहीं कहेंगे राम आते हैं रा पुझाएं दिखाई हैं। बाप ने समझाया है कि पांच विकार पुरुष में, पांच विकार स्तरी में हैं। उनको कहते हैं। तुमको कुछ भी मांगने की दरकार नहीं, क्यूंकि यह तो पढ़ाई है, पढ़ाई में मांगना होता है क्या? टीचर जो पढ़ाएंगे वह स्टुडेंट पढ़ेंगे जितना जो पढ़ेंगे उतना पाएंगे मांगने की बात नहीं इसमें पवित्रता भी चाहिए एक अक्षर की भी वैल्यू देखो कितनी है पदमा पदम बाप को पहचानो याद करो बाप ने पहचान दी है जैसे आत्मा बिंदी है वैसे मैं भी आत्मा बिंदी हूँ वह तो एवर पवित्र है शान्ती, ज्यान, पवित्रता का सागर है एक की ही महिमा है सबका पोजिशन अपना-पना होता है नाटक भी बनाया है कण-कण में भगवान जिन्होंने नाटक देखा होगा वह जानते होंगे जो महावीर बच्चे हैं उनको तो बाबा कहते हैं तुम भल कहां भी जाओ सिर्फ साक्षी हो देखना चाहिए अभी तुम बच्चे राम राज्य स्थापन कर रावन राज्य को खलास कर देते हो यह है बेहद की बात वह कहानिया हद की बना दी है तुम हो शिव शक्ती सेना शिव ओल्माइटी है ना शिव की शक्ती लेने वाले शिव की सेना तुम हो उन्होंने भी फिर शिव सेना नाम रखा है अब तुम्हारा नाम क्या रखे तुम्हारा तो नाम रखा है प्रजापिता ब्रह्मा कुमार कुमारिया शिव की तो सभी संतान है सारी दुनिया की आत्माई उनकी संतान है शिव से तुमको शक्ती मिलती है शिव बाबा तुमको ज्यान सिखाते है जिससे तुमको इतनी शक्ती मिलती है जो आधा कल्प तुम सारे विश्प पर राज्य करते हो तुम्हारी यह है योग बल की शक्ती और उन्हों की है बाहू बल की भारत का प्राचीन राज्योग गाया हुआ है चहते भी हैं भारत का प्राचीन योग सीखें जिससे पैरडाइज था पन हुआ था कहते भी हैं क्राइस्ट से इतने वर्ष पहले पैरडाइज था वह कैसे बना योग से तुम हो प्रवरिती मार्ग वाले सन्यासी वह घर बार छोड जंगल में चले जाते हैं ड्रामा नुसार हर एक को पाल्ट मिला हुआ है इतनी छोटी से बिंदी में कितना पाल्ट है इसको कुदरत ही कहेंगे बाप तो एवर शक्ती मान गोल्डनेज्ड है अभी तुम उनसे शक्ती लेते हो यह भी ड्रामा बना हुआ है ऐसे नहीं कि हजार सूरियों से तेजों में है वह तो जो जिसका भाव बैठता है तो उस भावना से देखते हैं आँखे लाल-लाल हो जाती है बस करो हम नहीं सहन कर सकते बाप कहते हैं वह सब भक्ती मार के संसकार है यह तो नौलेज है इसमें पढ़ना है बाप टीजर भी है पढ़ा रही है हमको कहते हैं तुमको तमोप्रधान से सतोप्रधान बनना है बाप ने समझाया है Here no evil मनोश्यों को पता नहीं है कि यह किसने कहा है पहले बंदर का चित्र बनाते थे अभी मनोश्यों का बनाते रहते हैं बाप ने भी नलिनी बच्ची का बनाया था मनश्यों को भक्ती का नश्या कितना है भक्ती का राज्य है न अभी होता है ज्यान का राज्य फर्क हो जाता है बच्चे जानते हैं बरोबर ज्यान से बहुत सुक होता है फिर भक्ती से सीड़ी नीचे उतरते हैं हम पहले सत्यूग में जाते हैं फिर जो मिसल नीचे उतरते हैं। बारा सो पचास वर्ष में दो कला कम होती हैं। चंद्रमा का मिसाल है। चंद्रमा को ग्रहन लगता है। कलाईं कम होने लगती हैं। फिर धीरे धीरे कलाईं बढ़ती हैं। तो सोलह कला होता है। वह है अल्पकाल की बात, यह तो है बेहद की बात, इस समय सभी पर राहु का ग्रहन है, उँचते उँच है ब्रस्पति की दशा, नीचे में नीची है राहु की दशा, एकदम देवाला निकाल देते हैं, ब्रस्पति की दशा से हम चड़ते हैं, वह बेहद के बाप को जानते नहीं है, अब राहु की दश्या तो सब पर बरोबर है, यह तुम जानते हो, और कोई नहीं जानते, राहु की दश्या ही इनसोलवेंट बनाती है, ब्रस्पती की दश्या से सोलवेंट बनते हैं, भारत कितना सोलवेंट था, एक ही भारत था, सत्युग में राम राज्य, पव पित्र राज्ये वाले गाते हैं, मैं निर्गुण हारे में कोई गुण ना ही, ऐसी संस्थाइं भी बनाई हैं, निर्गुण संस्था, अरे ये तो सारी दुनिया निर्गुण संस्था है, एक की बात थोड़ी ही है, बच्चे को हमेशा महत्मा कहा जाता है, तुम फिर कहते ह अब बाप कहते हैं, देदान तो छुटे ग्रहन, अब जाना तो सबको है ना, देहे सहित, देहे के सभी धर्मों को छोड़ो, अपने को आत्मा निश्य करो, तुमको अब वापिस जाना है, पवित्र ना होने के कारण, वापिस कोई जाना सके, अब बाप पवित्र होने की युकति बताते हैं, बेहद के बाप को याद करो, कई कहते हैं, भाबा हम भूल जाते हैं, बाप कहते हैं, मीठे बचों, पतित पावन बाप को तुम भूल जाएंगे, तो पावन कैसे बनेंगे? विचार करो कि यह क्या कहते हो जानवर भी कभी ऐसे नहीं कहेंगे कि हम बाप को भूल जाते हैं तुम क्या कहते हो मैं तुम्हारा बेहद का बाप हूँ तुम आये हो बेहद का वर्सा लेने निराकार बाप साकार में आये तब तो पढ़ाए अभी बाप ने इसमें प्रवेश किया है यह है बाप दादा दोनों की आत्मा इस ब्रिकुटी के बीच में है तुम कहते हो बाप दादा तो जरूर दोनों आत्माएं होंगी शुबाबा और ब्रह्मा की आत्मा तुम सब बने हो प्रजा पिता ब्रह्मा कुमार कुमारियां। तुमको नौलेज मिलती है तो जानते हो हम भाई भाई हैं। फिर प्रजा पिता ब्रह्मा दवारा हम भाई बेहन बनते हैं। यह याद पक्की जाहिए। परंतु बाबा देखते हैं कि बेहन भाई में भी नाम रूप की कशिश होती है बहुतों को विकल्प आते हैं अच्छा शरीड देखकर विकल्प आते हैं अब बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझ भाई भाई की द्रिष्टी से देखो आत्माई सब ब्रदर्स हैं ब्रदर्स हैं तो बाप जरूर चाहिए सबका एक बाप है सभी बाप को याद करते हैं अभी बाप कहते हैं सतो प्रधान बनना है तो मामे कम याद करो जितना याद करेंगे तो कट निकलती जाएगी खुशी का पारा चड़ेगा और कशिश होती रहेगी नंबरवार पुरुशार थनोसार अच्छा मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया धारणा के लिए मुख्ये सार पहला पॉइंट पढ़ाई पर पूरा ध्यान देकर स्व्यम को संपत्ति वान बनाना है कुछ भी मांगना नहीं है एक बाप की याद और पवित्रता की धारणा से पदमा पदमपती बनना है दूसरा, राहु के ग्रहन से मुक्त होने के लिए विकारों का दान देना है Here no evil जिन बातों से सीड़ी नीचे उतरे निर्गुन बने उन्हें बुद्धी से भूल जाना है आज का वर्दान पहले आप के मंत्र दवारा सर्व का स्वमान प्राप्त करने वाले निर्मान सो महान भव पहले आप के मंत्र दवारा सर्व का स्वमान प्राप्त करने वाले निर्मान सो महान भव भाबा ने कहा यही महमंत्र सदा याद रहे कि निर्मान ही सर्व महान है पहले आप करना ही सर्व से स्वमान प्राप्त करने का आधार है माहान बनने का यह मंत्र वर्दान रूप में सदा साथ रखना वर्दानों से ही पलते उड़ते मंजिल पर पहुँचना महनत तब करते हो जब वर्दानों को कारिय में नहीं लगाते अगर वर्दानों से पलते रहो वर्दानों को कारिये में लगाते रहो तो मेहनत स्माप्त हो जाएगी सदा सफलता और संतुष्टता का अनभव करते रहेंगे स्लोगन सूरत दवारा सेवा करने के लिए अपना मुस्कुराता हुआ रमनीक और गंभीर स्वरूप इमर्ज करो सूरत दवारा सेवा करने के लिए अपना मुस्कुराता हुआ रमनीक और गंभीर स्वरूप इमर्ज करो ओम शान्ती आज बाबा एक ओफर दे रहे हैं जो हर एक ब्रामन के लिए बड़े काम की है वह विशे सोगात क्या है जानने के लिए सुनते हैं आज का अव्यक्त ग्यानमोती